छः फीट चौड़ाई है इसकी और पैंतालीस फीट लंबाई है। तो ले लिए उस समय ज़मीन, लेकिन उसके बाद तो लग रहा था इसमें बेकार लिए कि क्या लिए। कुछ लोग ऐसा भी हमको कह रहे थे कि बेच दीजिए इसको। पाँच सात साल तक कुछ दिमाग में आया नहीं। एक तल्ला बनाए, दो तल्ला, दो तल्ला के बाद लोग कहने लगे कि अब तो ये गिर जाएगा। तो हम किसी की बात नहीं सुने और बनाते चले गए, चूँकि हम चाहते थे कि एक अजूबा की तरफ बने ही।
लेकिन इन्होंने जो यूनिक गिफ्ट दिया है तो मुझे नहीं पता था कि इतना फेमस होगा कि ये ट्रेंडिंग रहेगा गूगल का।
मात्र इतनी सी जगह में सारी चीज़ों को एडजस्ट किया गया है, तो कहीं ना कहीं अपने आप में काबिले तारीफ है। मुजफ्फरपुर के गन्नीपुर के एक अजूबे घर के पास इस वक्त हम पहुंच चुके हैं। आपको बता दें कि यहाँ से जो भी लोग गुजरते हैं उनकी नज़रें इस अजूबे घर पर ज़रूर आकर ठहर जाती है और सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि आखिर किस तरीके से यह घर बनाया गया और किस तरीके से लोग यहाँ पर रहते होंगे, और बहुत सारे लोगों के मन में सवाल आते होंगे। तो आज हम चलेंगे और इस घर के जो मालिक हैं उनसे बातचीत करेंगे और यह भी जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस अजूबे घर का पूरा राज क्या है और क्या सोचकर उन्होंने मात्र इतनी कम जगह में इतना बड़ा घर बनाकर खड़ा कर दिया और लोगों का जो इरादा है, लोगों की जो नज़र है वो यहाँ पर आकर टिक जाती है। क्या नाम है आपका?
जी, संतोष कुमार नाम हुआ।
संतोष जी, सबसे पहले बताइए क्या सोचकर आपने यह घर बनवाया?
पहले तो सभी लोगों को नमस्कार। दो हज़ार पाँच में ये ज़मीन लिए थे मैम। ये तीन धूर है मात्र, छः फीट चौड़ाई है इसकी और पैंतालीस फीट लंबाई है। तो ले लिए उस समय ज़मीन, लेकिन उसके बाद तो लग रहा था इसमें बेकार लिए कि क्या लिए। कुछ लोग ऐसा भी हमको कह रहे थे कि बेच दीजिए इसको। पाँच सात साल तक कुछ दिमाग में आया नहीं। और चूँकि इसमें घर बनाना इसलिए ज़रूरी था कि यह ज़मीन हमने अपनी वाइफ को गिफ्ट दिया था मुंह दिखाई के रूप में। शादी के दस बारह दिन बाद ही इसकी रजिस्ट्री हुई थी, तो बनाना भी ज़रूरी था, नहीं तो यह कहती कि हमको ठग दिए, कैसा गिफ्ट दिए।
मतलब वाइफ की नाराज़गी जाया ना जाए।
जी जी, इसी के चलते बनाना भी आवश्यक था, लेकिन कोई इंजीनियर तैयार नहीं हो रहे थे। तो अपने से हमने एक नक्शा ड्राफ्ट किया।
अच्छा, ये नक्शा आपने खुद बनाया?
जी, मैं खुद बनाया हूँ और ड्राफ्ट करके उसको नगर निगम के इंजीनियर साहब के पास ले गए। चूँकि पास तो कराना पड़ता, हमारे पास वो डिग्री है नहीं कि हम वो करते, लेकिन हमारा जो प्लान लगा वो उनको अच्छा लगा। और चूँकि नई बिल्डिंग बाईलॉज उस समय नहीं थी, दो हज़ार चौदह में नई बिल्डिंग बाईलॉज लगी है, तो हमारा नक्शा भी पास हो गया नगर निगम से। और फिर इस पर निर्माण कार्य शुरू हुआ। एक तल्ला बनाए, दो तल्ला, दो तल्ला के बाद लोग कहने लगे कि अब तो ये गिर जाएगा। तो हम किसी की बात नहीं सुने और बनाते चले गए, चूँकि हम चाहते थे कि एक अजूबा की तरफ बने ही, क्योंकि लोगों को
आप जो चाहते थे आज वो हो चुका है।
आज आज इतना अच्छा हुआ कि दुनिया का नंबर वन मकान ही हो गया, first trending building upon the Google Google. Bihar से बोलिए ajooba ghar, चाहे अमेरिका से बोलिए यूनिक बिल्डिंग, यही मकान आता है। और आज यही वो छोटा सा हमारी वाइफ के लिए अब बोलती है कि नहीं कितना अच्छा गिफ्ट दिए कि पूरा विश्व हमको जान गया।
अच्छा, जब पहले बनवाए थे तब इन्होंने क्या?
उस समय नहीं, थोड़ा इसके मन में हुआ था कि सहेलियां पूछ रही हैं कि क्या मिला, सोना चांदी मिला, तो उस समय कहने में कतराती थी, तो किसी किसी को बताई कि ज़मीन मिला है। आज वही सहेलियां यह चाहती हैं कि काश मेरा भी पति ऐसा ही गिफ्ट दिया रहता।
अभी इनके पत्नी से हम बातचीत करते, क्या नाम है आपका?
अर्चना।
अर्चना जी, जिस तरीके से आपके पति ने सारी चीज़ें बताई, मुंह दिखाई में इन्होंने आपको एक गिफ्ट दिया, कैसा लगा आपको यह गिफ्ट, यह बताइए।
बहुत ही यूनिक गिफ्ट है और बहुत अच्छा लगा। वो तो कितना बताएं हम, कम है। जब खरीदे थे तो सोचे थे ज़मीन खरीद रहे हैं, क्या गिफ्ट है, लेकिन फिर लगा सोना चांदी सब तो ख़त्म हो जाता है, पैसे भी खर्च हो जाते हैं। लेकिन इन्होंने जो यूनिक गिफ्ट दिया है तो मुझे नहीं पता था कि इतना फेमस होगा कि ये ट्रेंडिंग रहेगा गूगल का।
इतना स्पेशल गिफ्ट है, आप सोच भी नहीं सकते।
हाँ, बहुत स्पेशल है।
तो अभी इस घर में कितनी रूम है, क्या क्या चीज़ें इसमें रहती है, क्या क्या चीज़ें चलती हैं?
आप अंदर जाके दिखाइए, पहले बता देंगे तो सरप्राइज़ ख़त्म हो जाएगा।
नहीं नहीं, वो हम दिखा देंगे, लेकिन अभी हम आपसे खास बातचीत करेंगे क्योंकि हम आगे दिखाएंगे वीडियो बना के।
हाँ जी जी।
आप ये बताइए कि जब इस घर के बारे में इन्होंने आपसे बताया था तो आपने किसी से भी शेयर किया था ये चीज़ें?
नहीं तो जब जब ज़मीन खरीद दो हज़ार चौदह से घर बना ना, तो शादी दो हज़ार पाँच में हुई थी, तो उस समय थोड़ा मन अजीब, क्या कर गिफ्ट दिए कैसे।
अभी मन कैसा हो रहा है?
अभी तो क्या बताएं, अभी तो लोग हम ही से पूछते हैं। अभी मैं दिल्ली गई थी, वहाँ लोग पूछ रहे थे कि बिहार के अजूबे घर को जानते हैं, तो मैं बस हंसी। बेंगलोर में भी लोग पूछे हैं मुझसे कि ajooba ghar है एक बिहार का बहुत ट्रेंडिंग घर है, आप जानते हो, आप देखे हो? तो हम बोले हाँ हम देखें, ये नहीं बताए कि वो हमारा है।
आज के समय में देखा जाए तो पति पत्नी को गहने गिफ्ट करते हैं, जेवरात करते हैं, और कपल्स की बात करें तो रोजेस गिफ्ट्स ऐसे, पर आपके पति ने इतना स्पेशल गिफ्ट किया कि पूरे देश विदेश में इसकी चर्चा हो रही, कैसा महसूस हो रहा है?
तो स्पेशल किए इसलिए तो इंटरनेशनल आशिक का खिताब हम दिए हैं इनको, कि काफ़ी महिलाएं जो शादीशुदा अपने पति को कहती है कि मुझे भी ऐसा यूनिक गिफ्ट दीजिए, जिस जो मैं रहूं ना रहूं ये गिफ्ट हमेशा रहेगा।
अच्छा, मतलब आपने बहुत बढ़िया। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इस अजूबे घर के बारे में पति और पत्नी दोनों ने बताया और संतोष जी ने इसको मुंह दिखाई के रूप में दिया है और इतना खास ये हो गया है कि आज सबके जुबान पर और हर कोई आकर देखना चाहता है। यहाँ से जाता भी है तो रुक कर ज़रूर देखता है कि आखिर देखिए कितने जगह में है, क्या क्या है। आगे हम चलते हैं, आपको दिखाते हैं और भी क्या क्या चीज़ें यहाँ पर है। सबसे पहले आपको हम नीचे का फ्लोर दिखाते हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि जो नीचे का फ्लोर है यहाँ पर शायद कोचिंग सेंटर चलता है,
जी, ये बिहार सरकार के का एक कोर्स है के वाई पी, कुशल युवा कार्यक्रम, उसी का निःशुल्क प्रशिक्षण केंद्र है। एक बैच में बीस बच्चे बैठते हैं, चार पांच बैच शाम तक चलता है। हजारों बच्चे यहाँ से प्रशिक्षण लेके जा चुके हैं।
बीस बच्चे आ जाते हैं।
हाँ देखिए,
आपको दिखाते हैं कि बीस बच्चे यहाँ किस तरीके से आ जाते हैं और एडजस्ट करते हैं, बैठते हैं। आप यहाँ पे साफ तौर पर तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि इस अजूबे घर में और मात्र इतनी सी दूरी में कहकर मैं अपना दोनों हाथ ऐसे फैलाऊं तो वो जगह आकर सिमट जाती है। लेकिन आप देखिए कि किस तरीके से यहाँ पे कितने प्यार से और ये देख सकते हैं आप, संतोष जी बता रहे हैं और काफ़ी खुशी के साथ बता रहे हैं क्योंकि उन्होंने काम ही ऐसा किया है कि चर्चाओं में ये घर भी बना हुआ है और संतोष जी भी बने हुए हैं और संतोष की पत्नी उनको अब इंटरनेशनल का टैग दे चुकी हैं।
देखिए ना, पूरा हाथ भी नहीं खुलेगा।
तो कहीं ना कहीं संतोष जी की जो हिम्मत है, जो प्यार है, वो लगातार और भी बढ़ रहा है। तो आगे हम आप आपको और भी दिखाते हैं। आपको बता दें कि छः फीट की जगह में ये बना हुआ है और यहाँ से सीढ़ियाँ स्टार्ट हो रही है और इसके साथ में जो मकान बना है वो बस इन लोगों ने लिया है, इसका कोई हिस्सा नहीं है। आगे चलते हैं सीढ़ियों के माध्यम से और दिखाते हैं कि आखिर ऊपर पहली मंजिल पर क्या है। और आपको यह भी बता दें कि यह घर पांच मंजिल का है और यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से सारी चीज़ें हैं। एक बार मैं ज़रूर चाहूँगी कैमरामैन को अपने कि वो एक बार सीढ़ियों पर <laughs> कैमरा ज़रूर घुमाएं। आप देखिए ये सीढ़ी है, ये क्या है, स्ट्रेट पूरा बनाया गया है।
हाँ, कभी कभी बारिश अगर होती रहती है तो बाहर लोग भीग नहीं जाए तो अंदर से ही ऊपर आ जाने का।
अच्छा, इमरजेंसी के लिए।
जी, इमरजेंसी।
ठीक है, तो हमने यहाँ पर भी देख लिया। अभी हम ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि आखिर फर्स्ट फ्लोर पर क्या है। पांच मंजिल पर चढ़ के सारी चीज़ें दिखाना थोड़ा मेरे लिए मुश्किल होगा क्योंकि पांच मंजिल पर चढ़ना, वो हम आपको आगे दिखाएंगे वीडियो के माध्यम से। अभी देखिए इतना मुश्किल हमारे लिए हो रहा है, लेकिन आप सोचिए कि ये लोग कितने प्यार से और कितने खुशी से रह रहे हैं और ये जो घर है वो लोग इसका तारीफ करके, इसकी तारीफ करते हुए थक नहीं रहे हैं। अभी आपको
एक रूम बना दिया, जैसे बड़े मकान में एक ड्राइंग हॉल बोला जाता है, कोई गेस्ट आए तो चार पांच लोग यहाँ बैठ जाएं, इसके लिए ये ड्राइंग हॉल हुआ। और ये
आगे चलते हैं, देखते हैं आखिर आगे किस प्रोसेस से।
ये किचन है इसका मैम,
ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये किचन है। हमारे घरों में जो किचन होता है इतना लंबा चौड़ा बड़ा होता है, लेकिन फिर भी आ, हम जो है कि एडजस्ट नहीं कर पाते, कंजस्टेड होता है। लेकिन देखिए किस तरीके से मात्र इतनी सी जगह में सारी चीज़ों को एडजस्ट किया गया है, तो कहीं ना कहीं अपने आप में काबिले तारीफ़ है, बड़ी बात है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर वॉशरूम है और यहाँ पर एक रूम है।
ये इसका शौचालय लैट्रिन बाथरूम दोनों हुआ जी, डबल बेड है।
अगर ज़रूरत पड़े, संतोष जी को ज़रूरत पड़े तो यहाँ पर भी प्रॉपर रह सकते हैं, कोई बुराई नहीं।
नहीं, रहते हैं, रहते ही हैं, एक जगह और मकान है लेकिन यहाँ भी रहते हैं मैडम।
अच्छा,
और देखिए डबल बेड है, कहाँ कोई परेशानी है इसमें रहने में।
आपने इतना इतने कम जगह में, लोग कहते हैं कि घर छोटा हो या बड़ा हो अपना ही होता है, इतने कम जगह में आपने नक्शा पास किया, इतना प्यारा घर बनवाया, छोटा तो है।
जी जी जी। और और इधर जो यूपी बिहार में ज़मीनी विवाद जो इतना हो रहा है, एक पिता के अगर तीन चार पुत्र हैं और ज़मीन एक कट्ठा है शहर में, तो कितना बड़ा विवाद हो जाता है जब बंटने के बाद इसमें हम कैसे रहेंगे, अब घर को कैसे बांटेंगे। उनको लोगों के लिए एक सीख है कि ज़मीन कम हो फिर भी आपस में क्यों लड़ रहे हैं, आप बनाइए, उसमें कंस्ट्रक्शन कीजिए। नई बायोलॉजीज जो हैं तो उसमें ठीक है, रेसिडेंशियल का हमको नहीं देगा परमिशन, कमर्शियल का तो देगा। तो लड़ाई विवाद भी ख़त्म करने का एक संदेश है हम लोगों का।
चारों मंजिलें पर क्या क्या चीज़ें एडजस्ट की गई है
हाँ, इस जी इससे ऊपर ऐसा ही मिलेगा। एक सबसे ऊपर चौथा तल्ला पर है, वो थोड़ा डिफरेंट है कंस्ट्रक्शन। आइए ना, दो मिनट में देख लीजिए।
वो हम दिखाते हैं। संतोष जी, एक बात और कहेंगे कि आप इतना सोच समझ के इस नक्शे को <laughs> पास किए हैं, तो किसी ने आपको बताया था, साथ दिया था, या बस खुद के ही मर्जी से?
जी जी नहीं, खुद शुरू से जो भी काम किए हैं हम खुद किए हैं और आप लोगों की दुआ से काफ़ी आगे तक पहुँचे हैं। यहाँ से ऊपर अमेरिका तक हम गए हैं और पूरे दुनिया का एक अनुभव लेके और अपना काम हम करते हैं।
देख सकते हैं जिस तरीके से संतोष जी इस घर के बारे में बताएं, अपनी अपने टैलेंट के बारे में बताएं, तो अगर आपको भी कम ज़मीन में और मात्र छः फीट की जगह में अगर आपको घर बनवाना हो तो आप संतोष जी से ज़रूर संपर्क कर सकते हैं।
जी बना देंगे, रफ साइन नहीं कर सकते हैं लेकिन रफ नक्शा हम बना के भेज देंगे, कोई मांगेंगे तो। और मांगते हैं, कई देशों से भी आए हैं, इंडिया से ही नहीं कई देशों से Facebook वगैरह पर, तो उनको हम इसका नक्शा भेजे हैं कि अगर इससे डिफरेंट ज़मीन है तो बताइए, हम वही बना के भेज देंगे।
ज़मीन देखिए संतोष जी के अंदर कितना अच्छा टैलेंट है कि मात्र छः फीट की जगह में, पाँच फीट की जगह में एक घर तैयार करके दे सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अपने आप में सोचने वाली बात है कि जिस तरीके से इन लोगों के अंदर प्रतिभा है, संतोष जी अजूबे घर की वजह से फेमस हो रहे हैं, वो काफ़ी अच्छा है। और इस अजूबे घर को आज हम आप तक पहुंचा रहे हैं, इस सारे नक्शे को दिखा रहे हैं कि आखिर क्या क्या चीज़ें इस घर में एडजस्ट की गई है, किस तरीके से यह घर बनाया गया है। तो आपको कैसा लगा sach tak news की तरफ से देखकर आप कमेंट बॉक्स के जरिए ज़रूर बताइएगा। बाकी ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ।